Hello my dear students, welcome to Advait Education. मैं दीपाली पांडे आप सभी का स्वागत करती हूं Advait Education पर। तो आज हम यहां पर लेकर के आ रहे हैं कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट डिस्कशन जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। कार्बनिक यौगिक से यानी कि Organic Compound से पर्टिकुलर कैसे क्वेश्चंस SSC Railway में पूछे जा चुके हैं वो यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। यदि आप यहाँ पर कनेक्टेड हैं तो गारंटी है इस बात की मेरी कि आपके इस बार 25 में से 25 ग्रुप डी में कहीं नहीं जाने वाले हैं। साथ ही SSC का भी नोटिफिकेशन आ चुका है तो पर्टिकुलर SSC का डिस्कशन भी लेकर के हम आएंगे। लेकिन science के जो भी क्वेश्चंस चल रहे हैं हमारे PYQ सीरीज जितनी भी हैं, जितने भी पहले वीडियोस डाले जा चुके हैं PYQs में और जो भी अभी चल रहे हैं वो सभी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, बहुत हेल्प करने वाले हैं एग्जाम में। क्लियर? आइए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या कहता है। देखो कितनी बढ़िया स्लाइड बनाई है उद्धव सर ने, है ना। सभी लोग कमेंट बॉक्स में उनको thanks जरूर कहना। क्या कह रहा है, बुलेट प्रूफ पदार्थ बनाने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा बहुलक उपयोग किया जाता है। ध्यान दीजिएगा, बुलेट प्रूफ पदार्थ बनाने के लिए यानी कि जो बुलेट प्रूफ मटेरियल्स होते हैं उनमें आप किस पॉलीमर का यूज करते हो। चार ऑप्शन है आपके पास, पीवीसी पहला है, polyvinyl chloride, polyamide, polyethylene and polycarbonates. इनमें से आप कौन सा यूज करते हो बुलेट प्रूफ जैकेट्स या मटेरियल्स बनाने में। तो बुलेट प्रूफ जैकेट्स वगैरह किस में यूज की जाती हैं, आर्मी वगैरह में यूज होती हैं। तो आइए देखते हैं कि इनमें से कौन सा। My dear students, यदि मैं कहूं बुलेट प्रूफ पदार्थ बनाने में किसका उपयोग किया जाता है तो अपना आंसर होने वाला है पॉलीएमाइड पॉलीमर का। किसका? पॉलीएमाइड पॉलीमर एक ऐसा है जिसका उपयोग हम बुलेट प्रूफ मटेरियल्स बनाने में करते हैं। आइए थोड़ा सा और समझते हैं कैसे। जो हमारा पॉलीएमाइड होता है ना, दोनों होता है, naturally and artificially. Clear? Natural poly natural polyamide भी होता है और आर्टिफिशियल पॉलीएमाइड भी होता है। क्लियर? अब जो हमारा नेचुरल पॉलीएमाइड है उसका उपयोग अलग है और जो हमारा आर्टिफिशियल पॉलीएमाइड है उसके उपयोग अलग है। क्लियर? हमारा जो आर्टिफिशियल पॉलीएमाइड है उसमें जो आपका होता है एरामिड ग्रुप, एरामिड ग्रुप का हम उपयोग करते हैं बुलेट प्रूफ मटेरियल बनाने में। अब देखो है तो वो उसी फैमिली का, पॉलीएमाइड फैमिली का, तो कभी आपसे नेक्स्ट नाम पूछ सकता है या नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बन सकता है, डायरेक्टली पूछ लेगा एरामिड फाइबर, पूछेगा कि नहीं पूछेगा? इस बार पूछा पॉलीएमाइड, नेक्स्ट टाइम आपका क्वेश्चन बन सकता है इससे, यानी कि हमको सारा कुछ पता होना चाहिए। ध्यान दीजिएगा, जो पॉलीएमाइड है occur both naturally and artificially. Examples of naturally occurring जो पॉलीएमाइड हैं उन जो नेचुरली कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, तो आपके प्रोटीन में पाए जाते हैं, वूल में पाए जाते हैं, यानी कि ऊन में पाए जाते हैं, ऊन और जो सिल्क होता है ना उसमें पाए जाते हैं। और जो आर्टिफिशियल पॉलीएमाइड्स होते हैं, आर्टिफिशियली मेड पॉलीएमाइड जो हैं वो आपके नायलॉन हैं, एरामिड्स हैं एंड सोडियम पॉलीएस्प्रिन। देखो ये जो नायलॉन एंड आपका एरामिड्स है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। नायलॉन से भी क्वेश्चन बनता है, एरामिड से भी क्वेश्चन बनता है। तो नायलॉन के उपयोग से भी बनेगा, एरामिड से भी बनेगा। तो नेक्स्ट टाइम यदि एरामिड देता है आपके ऑप्शन में तो आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, आप आंसर दे पाओगे। दे पाओगे कि नहीं दे पाओगे? तो पॉलीएमाइड जो है उसका उपयोग तो करते हैं हम, पॉलीएमाइड फैमिली का जो सिंथेटिक फॉर्म है कौन सा, एरामिड ग्रुप, उसका उपयोग हम करते हैं। किस में करते हैं? एरामिड्स का उपयोग करते हैं बुलेट प्रूफ मटेरियल्स या जैकेट बनाने में। तो याद रहेगा नेक्स्ट टाइम। चलिए देखिए लिखा हुआ है aramid fibres are a class of heat resistant and strong synthetic fibre. Synthetic fibre है ये, क्या है? सिंथेटिक फाइबर है। They are used in aerospace and military application. Clear हुआ? क्लियरली कह रहा है कि मिलिट्री एप्लीकेशन में उपयोग किया जाता है इसका। किसमें किया जाता है? मिलिट्री एप्लीकेशन में। क्लियर हुआ? चलिए तो अपना ऑप्शन कौन सा होने वाला है इसमें से? Polyamide will be our answer, option B. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन आपके सामने है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इन चारों में से पूछ रहे हैं कौन सा सही है। क्लियर? पहला कह रहा है टेफ्लॉन एंड डेक्रॉन क्या है, बहुलक है या पॉलीमर है। दूसरा है नियोप्रीन संश्लेषित रबर है या सिंथेटिक रबर है। पॉलीथीन जो है पॉलीएथिलीन का बहुलक या पॉलीमर है। नेक्स्ट है प्राकृतिक रबर क्लोरोपीन है। तो वैसे यदि हम ध्यान दें थोड़ा सा तो चारों ऑप्शन में से ध्यान दीजिएगा, पहला टेफ्लॉन एंड डेक्रॉन पॉलीमर है, बिल्कुल है, है ना, टेफ्लॉन पॉलीमर डेक्रॉन पॉलीमर सभी को पता है। नियोप्रीन संश्लेषित रबर है, बिल्कुल है। पॉलीथीन पॉलीएथिलीन का पॉलीमर है, ये भी सभी को पता है, सारी दुनिया पॉलीथीन यूज करती है, सभी को पता है, हालांकि बैन है। प्राकृतिक रबर क्लोरोप्रीन है, ये कथन थोड़ा सा गलत है। क्यों? क्योंकि जो क्लोरोप्रीन है ये सिंथेटिक रबर है, ये नेचुरल रबर नहीं है। क्या है? क्लोरोप्रीन जो है आपका, ये एक तरह का सिंथेटिक रबर होता है my dear students, synthetic rubber होता है, ना कि क्या होता है आपका, ना कि ये नेचुरल रबर है। ध्यान दीजिएगा। तो कौन सा ऑप्शन सही होने वाला है? One two three are correct, तो हम कहेंगे option A is the correct answer. Clear हुआ? आइए थोड़ा और समझते हैं, थोड़ा और गहराई से समझते हैं, आपको दिखाते हैं। जो हमारा ये होता है ना क्लोरोप्रीन। क्लोरोप्रीन का फॉर्मूला क्या होता है? C four H five C L. जो C four H five C L है वो रबर है। कैसा रबर है? सिंथेटिक रबर है। It is not a natural rubber. ध्यान देना, C four H five C L is a synthetic rubber. बड़े बड़े अक्षरों में इसीलिए लिखा है, it is a synthetic rubber which is also known by the trade name. इसका क्या है? नियोप्रीन। अब next time exam point of view से क्या इंपॉर्टेंट होने वाला है? नेक्स्ट टाइम के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होने वाला है नियोप्रीन। नेक्स्ट टाइम पूछ देगा नियोप्रीन। क्लियर? फॉर्मूला भी पूछ देता है, फॉर्मूला भी आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट है आपका chloroprene has a good balance of properties including good chemical stability and usefulness over a wide temperature range. एक चीज तो हमने क्लोरोप्रीन से क्लियर कर ली, ठीक है। एक हमारा क्वेश्चन क्लियर हो गया कि क्लोरोप्रीन जो है वो नेचुरल रबर नहीं है, सिंथेटिक रबर है। एक क्वेश्चन ये। लेकिन दूसरी चीज हमें क्या पता चली नेक्स्ट टाइम एग्जाम में आने वाली है जो, वो है कि नियोप्रीन भी हमें साथ में ध्यान रखना है कि C four H five C L को हम दोनों नाम से जानते हैं, क्लोरोप्रीन एंड नियोप्रीन। क्लियर हुआ? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन फिर से है, पहला दो कथन दिए हुए हैं उनमें आपको बताना है, ठीक है, स्टेटमेंट एंड रीजन। पहला है फिनाइल जो है का प्रयोग एक घरेलू रोगाणुनाशक के रूप में होता है, बिल्कुल सही बात है। अगला है फिनाइल एक फिनॉल उत्पन्न है जिसका क्या है उपयोग वही रोगाणुनाशक के रूप में किया जाता है, बिल्कुल सही बात है। यदि मैं फिनॉल की बात करूं, फिनॉल तो आजकल हर घरों में, स्पेशली अभी कोविड का टाइम चल रहा है तो सभी लोग लगभग घर में पोछा लगवाने के लिए, वाइपिंग के लिए क्या यूज कर रहे हैं, फिनॉल यूज कर रहे हैं। तो फिनॉल का ये वाला यूज तो सभी को पता है कि ऐसा हम एंटीसेप्टिक यूज करते हैं, और पता है हॉस्पिटल्स वगैरह में एज एंटीसेप्टिक भी क्या यूज किया जाता है, फिनॉल यूज किया जाता है। जो यहाँ घर वाला होता है वो काफी डाइल्यूटेड होता है, हॉस्पिटल में थोड़ा सा अच्छा यूज करते हैं, ठीक है। तो पहला स्टेटमेंट था आपका कि फिनॉल का प्रयोग एक घरेलू रोगाणुनाशक के रूप में होता है, जो कि बिल्कुल सही है। दूसरा आपका कारण कह रहा है जो फिनॉल है, जो फेनिल है, फेनिल एक फिनॉल उत्पन्न है और फिनॉल एक प्रभावी रोगाणुनाशक है। ध्यान दीजिएगा, फेनिल एक फिनॉल व्युत्पन्न है, यानी कि डिराइव्ड है उससे, फिनॉल से फेनिल, जो कि एंटीसेप्टिक है। बिल्कुल सही कह रहा है, दोनों में कोई ही गलती नहीं है, क्योंकि फिनॉल का यूज एज अ एंटीसेप्टिक करते हैं हम, घरों में भी करते हैं, हॉस्पिटल्स में भी यूज होता है। और एक्चुअल में होता क्या, बेंजीन सभी ने सुना है, बेंजीन सभी ने सुना है कि नहीं सुना है बताओ? सभी ने सुना है, जितने भी लोगों ने सुना है बेंजीन वो सब बताओ मुझे कमेंट बॉक्स में कि हाँ मैम सुना है, यस मैम। बेंजीन सभी को पता है। अब हमें कुछ नहीं करना है, जो हमारा सी सिक्स एच सिक्स होता है यदि उसी में मैं सिर्फ ओ लगा दूं तो हमारा बन जाता है फिनॉल।
कैसा बनता है आपका बेंजीन? कुछ ऐसा बनता है, कुछ ऐसा बनता है। अब यदि उसी में मैंने O लगा दिया तो आपका बन जाता है फिनॉल C six H six O। और क्या लिख सकते हैं हम इसको, यदि एक H इधर ले जाऊं OH ग्रुप से तो क्या बन जाएगा C six H five O H। तो फॉर्मूला क्या होता है फिनॉल का? अभी देखो यहाँ पे फॉर्मूला नहीं पूछा, लेकिन हमको जिस क्वेश्चन में आ चुका है उस तरीके से कोई भी क्वेश्चन बन जाए, फिनॉल से आपका कोई भी क्वेश्चन बन जाए, आपको पता होना चाहिए। थोड़ा सा और समझते हैं फिनॉल के बारे में, फिर अपन आंसर देते हैं ना। देखो जब फिनॉल के बारे में अपन समझ रहे हैं तो यहाँ पे भी वही चीज लिखी हुई है, फिनॉल का फॉर्मूला दिया हुआ है सी सिक्स एच सिक्स ओ, जैसा मैम ने भी बताया। The term phenol जो है is also specific name for its simplest member. क्या नाम है इसका? Monohydroxy benzene. Monohydroxy benzene क्यों? क्योंकि मैंने भी बताया कि इसको हम बेंजीन कहते हैं, कहते हैं कि नहीं कहते हैं? सी सिक्स एच सिक्स को हम बेंजीन कहते हैं। और हमने यदि बना दिया OH ग्रुप लगा दिया, यहाँ पर OH लगा दिया, तो ये क्या हो जाएगा आपका? ये हो जाएगा फिनॉल। क्या हो जाएगा? फिनॉल। तो जैसे ही फिनॉल बना OH आया तो हाइड्रोक्सी आ जाएगा, आएगा कि नहीं आएगा? और एक हाइड्रोक्सी है, एक ही OH आयन है, तो मोनो आ गया। वन आएगा तो मोनो आएगा, दो आएगा तो डाई आएगा, तीन आएगा तो ट्राई आएगा। एक है यहाँ पर तो एक है तो आप यहाँ पर मोनो लगा दिए तो क्या बन जाएगा आपका? जैसे ही आपने एक लगाया तो बन जाएगा मोनोहाइड्रोक्सी बेंजीन। क्या बनेगा? Monohydroxy benzene. बेंजीन का फॉर्मूला सभी को पता होता है, इजी भी होता है। Clear? C six H six clear. यहाँ पर यदि मैं एक ऑक्सीजन निकाल दूं, एक ऑक्सीजन लगा दूं तो आपका बन जाता है फिनॉल। क्लियर? फिनॉल बन जाता है। और यदि इसको OH के टर्म में लिखेंगे अपन तो एक हाइड्रोजन ले गए तो OH हो गया C six H five O H। क्या बन गया ये? C six H five O H बन गया। और ये C six H five O H का मतलब क्या है कि एक हाइड्रोजन, एक हाइड्रोक्सी आयन है, एक हाइड्रोक्सी है तो हम एक है, that's why mono hydroxy OH, और क्या हो गया आपका बेंजीन रहेगा। तो मोनोहाइड्रोक्सी बेंजीन है C six H five O H, also known as, this is the important point, benzenol and carbolic acid. तो बेंजेनॉल भी नेक्स्ट टाइम बोल सकता है फिनॉल को, तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है कि बेंजेनॉल बोले फिनॉल बोले एक ही बात है, ऑल तो आ ही रहा है ना, हमको याद रहेगा, याद रहेगा कि नहीं रहेगा। बेंजीन का फॉर्मूला सी सिक्स एक्स सिक्स, ओ लगा दिया फिनॉल बन गया। अब बेंजीन में ओ लगाए तो हम बेंजेनॉल बोल दिए इसको, क्लियर। तो दोनों ऐसे लिंक्ड रहेंगे। चलिए तो अपन अपन आंसर दे देते हैं कौन सा आंसर होने वाला है। क्या कह रहा है? दोनों सही है तथा आर जो है ए का सही कारण है। ए तथा आर दोनों सही है, आर ए का सही कारण नहीं है। नहीं भैया गलत है। देखो है तो दोनों सही, तो अपना ऑप्शन कौन सा होने वाला है? Option A. साथ ही ए और बी जो है आपके दोनों सही हैं और रीजन जो है बिल्कुल सही दिया गया है किसका? स्टेटमेंट का। तो option A will be the correct answer. Clear हुआ? आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन आपके सामने है, बिस्फेनॉल ए क्या है, ध्यान दीजिएगा। अगला क्वेश्चन कह रहा है बिस्फेनॉल ए क्या है, है ना। तो थोड़ा सा, थोड़ा सा अटेंशन, थोड़ा सा अटेंशन चाहिए यहाँ पर। कह रहा है चार एग्जाम्पल दिया हुआ है, क्या कैंसर की पहचान करने में ये उपयोग किया जाता है, या कि एथलीटों द्वारा निष्पादन सुधार के लिए उपयोग किया जाता है, ठीक है, ड्रग को जांचने के लिए, या है खाद्य संवेष्टन सामग्री के लिए उपयोग किया जाता है, या चौथा मिश्र धातु इस्पात का एक प्रकार है। यानी कि बिस्फेनॉल के यूजेस क्या है, medical test to identify cancer, cancer identify करने के लिए, या कि ड्रग टेस्ट करने के लिए कि एथलीट्स ने कोई किसी ने ड्रग्स लिए हैं या नहीं लिए हैं। Chemical used for the development of food packaging material, food packaging में यूज किया जाता है। ये चौथा है special type of all steel कहना चाहिए, या स्टील में यूज किया जाता है। ध्यान दीजिएगा, बिस्फेनॉल ए का जो उपयोग है देखो बहुत पहले से चला रहा है, लगभग 1960 से यूज हो रहा है बिस्फेनॉल के लिए। बिस्फेनॉल का यूज हम फूड पैकेजिंग में करते हैं, लाइक जैसे आप बॉटल में पानी पीते हो, ठीक है, पैक, आपका पैक बॉटल है, काफी दिनों तक मिल रहा है, बिस्लेरी यहाँ ले लिया वहां ले लिया, है ना, जो आपका फूड पैकेजिंग है। अब यदि प्लास्टिक में आप खाने की चीजें रखोगे तो क्या होगा, यदि आपने कोई बीच में ऐसे लेयर या ऐसा केमिकल यूज नहीं किया तो वो प्लास्टिक से धीरे धीरे रिएक्शन करेगा, आपकी बॉडी को हार्म करेगा। लेकिन क्या करते हैं, प्लास्टिक और उस फूड के बीच में एक लेयर होती है, एक केमिकल कंपाउंड होता है जो कि बिस्फेनॉल ए होता है, डाल दिया जाता है, जिसकी वजह से खाद्य पदार्थों पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता आपके प्लास्टिक्स का। क्लियर? तो प्लास्टिक्स का कोई भी असर नहीं पड़ता, इसके लिए हम उपयोग करते हैं बिस्फेनॉल ए। आइए इसका डिटेल देखते हैं कि और क्या क्या है। तो कह रहा है बिस्फेनॉल ए जो है आपका, जो आपका बिस्फेनॉल ए है, is a chemical produced in large quantities for use primarily in the production of polycarbonate plastics and epoxy resins. आगे इसका मेन यूज है, जो आपका बीपीए है, यह पॉलीकार्बोनेट है, पेय की बोतलें, यानी कि जो आप पानी पीते हो उन बॉटल्स में एक संरचनात्मक घटक है, एक इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट पॉइंट रखता है। क्लियर? धातु में एक घटक भी हो सकता है जो भोजन को सीधे धातु की सतहों से संपर्क में लाने से बचाता है। मैम ने बिल्कुल जैसे बताया। अब याद ये आपके पैक होता है ना, जैसे आप स्टेशन पे हो, कहीं ट्रैवल कर रहे हो तो आप पैकेज्ड फूड ही लेते हो, है ना, पैक्ड है वो। और जब पैक्ड फूड ले रहे हो, कितने दिनों से पैक्ड है, ऐसा तो नहीं कि कल पैक हुआ आज आ गया, है ना, एक दिन में घर में खाना खराब हो जाता है। तो पैक्ड फूड जो है आपका, तो प्लास्टिक्स में ही होता है, स्टील के बर्तन में तो मिलता नहीं है। प्लास्टिक में जब पैक है, सबसे बड़ा एग्जांपल तो बिस्लेरी, मतलब आप जो भी पानी पी रहे हो सारी प्लास्टिक बॉटल्स में ही पानी पी रहे हैं ना, और पानी पहले पैक हो जाता है। तो ऐसा है कि यदि आप नॉर्मल रख दिए, कोई उसमें केमिकल नहीं डाले, यदि आपने बीपीए नहीं डाला तो वो रिएक्ट कर जाएंगे, जो कि बॉडी को हार्म करेगा।
तो मतलब जो आपका खाद्य पदार्थ है और दूसरा जो आपका प्लास्टिक है, उनके बीच में एक छोटी सी लेयर क्रिएट करना जो कि हार्म होने से हमें बचाता है, रिएक्शन होने से बचाता है, दैट इज आपका बिस्फेनॉल। क्लियर? तो याद रहेगा 1960 के बाद खाद्य पदार्थों की पैकेजिंग में बीपीए का उपयोग किया गया है, याद रहेगा। चलिए तो हम अब इसमें अपन ऑप्शन देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन होने वाला है। तो ऑप्शन सी होगा जहां तक मुझे लग रहा है, आपको क्या लग रहा है? लग रहा है ना, है ना, अट्टे ऑप्शन सी है chemical used for development of food packaging material. जो हमारा फूड पैकेजिंग है उसमें हम यूज करते हैं बिस्फेनॉल का। सोचो बिस्फेनॉल क्या जाने से जिंदगी कितनी बदल गई, फूड पैकेजिंग होने लग गई ईजिली, है ना, और हमें क्या है, ऐसा कोई हार्म ही नहीं होता, हम बाकायदा खा पी सकते हैं, ट्रेवल कर सकते हैं। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, निम्नलिखित गैस मिश्रणों में कौन सा गैस वेल्डिंग के रूप में प्रयुक्त किया जाता है, है ना। वेल्डिंग में हम कौन सी गैस का उपयोग करते हैं? चार ऑप्शन है, acetylene, acetylene and hydrogen, oxygen and acetylene, hydrogen and oxygen या हाइड्रोजन एंड हीलियम। क्या कह रहा है, ध्यान दीजिएगा। Which of the following gas mixture is used for welding purpose. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेल्डिंग से रिलेटेड पूछता है हर पेपर में। वेल्डिंग गैस में कौन सी गैस होती है, ध्यान दीजिएगा। तो वेल्डिंग गैस में जो हम सबसे ज्यादा यूज करते हैं, तो मैं आपको बता दूं माय डियर स्टूडेंट्स, हम यूज करते हैं ऑक्सीजन एंड एसिटिलीन का कॉम्बिनेशन। ठीक है, ऑक्सीजन एंड एसिटिलीन यूज किया जाता है किसमें, आपके वेल्डिंग में यूज किया जाता है। तो नेक्स्ट टाइम क्वेश्चन बना कि वेल्डिंग में किसका यूज किया जाता है, तो आप बताओगे ऑक्सीजन एंड एसिटिलीन का। क्लियर? चलिए अब देखो, यदि थोड़ा सा ना आपको और अच्छे से याद रखना इसको, तो कैसे याद रखोगे? देखो ऑक्सीजन के आ जाने से आग क्या होती है, तेज होती है, होती है कि नहीं होती? ऑक्सीजन मिला, जैसे ऑक्सीजन है तो आग लगेगी, है ना। और वेल्डिंग क्या कैसे कर रहे हो आप, बिना आग के तो पॉसिबल नहीं है। बहुत सारे टाइप्स ऑफ वेल्डिंग है, लेकिन हम याद रखने के लिए ऐसे याद रख सकते हैं कि वेल्डिंग में आग जलती है और आग क्या है, ऑक्सीजन से, ऑक्सीजन के बिना पॉसिबल नहीं है। तो दैट्स वाई पॉलीमर याद रहेगा, उसके साथ हम क्या कर लेंगे, ऑक्सीजन। यदि गैस का कॉम्बिनेशन पूछा है तो क्या कहोगे आप, ऑक्सीजन एंड एसिटिलीन। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, वाह कितना बढ़िया खुला है ना। मानव द्वारा निर्मित प्रथम संश्लेषित रेशा या रबर क्या था? Clear? The first synthetic fabric made by human, पहला जो सिंथेटिक फैब्रिक था ह्यूमन मेड, वो कौन सा था? तो मैं आपको बता दूं ऑप्शन क्या क्या है, नायलॉन, रेयॉन, टेरिकॉट, पॉलिस्टर। तो इन चारों में से जो पहला सिंथेटिक रबर था आपका था नायलॉन। पहला जो डेवलप्ड सिंथेटिक रबर था वो आपका था nylon. Option A is the correct answer. थोड़ा और डिटेल्ड देखते हैं। नायलॉन जो है पहली बार खोजा गया आपका सिंथेटिक रबर है। Nylon the first synthetic fibre in the fully synthetic, totally synthetic, ऐसा नहीं कि उसमें कुछ नेचुरल है। क्लियर?
Was developed by, ये कैरोथेरस के थ्रू क्या किए गए थे, डेवलप किया गया था। साइंटिस्ट का नाम कभी-कभी पूछ लेता है, जो कि एक अमेरिकन रिसर्चर थे, और क्या किया था इन्होंने, डू पॉइंट में खोज की थी 1930 में। तो 1930 में आपका पहला टोटली सिंथेटिक आया, वो क्या था, वो था आपका नायलॉन। यानी कि 1930 में टोटली सिंथेटिक रबर आ गई हमारे पास, जो कि क्या थी, नायलॉन थी। क्लियर हुआ? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, बैकेलाइट के निर्माण के लिए प्लास्टिक उद्योग में किसका उपयोग किया जाता है, यानी which is widely used in the plastic industry for manufacture of Bakelite. Bakelite तो एक ऐसा पॉलीमर है जो सभी को पता है, मुझे ऐसा लगता है, जो इजिली सभी को याद होता है, है ना। कह रहा है बैकेलाइट का निर्माण हम इनमें से किससे करते हैं, किसके थ्रू करते हैं, एथिल अल्कोहल, फिनॉल, या आपका है ऑर्थोक्रेसोल, या की है कैटिकोल। क्लियर? आइए देखते हैं कि आपका जो बैकेलाइट है, बैकेलाइट बनाने में हम किसका उपयोग करते हैं। जो बैकेलाइट है ना, it is produced through condensation reaction between, एक बात बताओ, वल्कनाइजेशन प्रोसेस पढ़ा है, पढ़ा है वल्कनाइजेशन प्रोसेस? वल्कनाइजेशन प्रोसेस क्या होता है, जिसके थ्रू ना हम रबर को एक नए फॉर्म में चेंज करते हैं, क्लियर। कुछ एक्टिवेटर डालते हैं, उसको गर्म करते हैं और हम देन उसका नया फॉर्म या नया बनाते हैं उसको, क्लियर। तो vulcanisation is a chemical process जिसमें हम कुछ एक्टिवेटर्स के थ्रू रबर को गर्म करते हैं और नए फॉर्म में ढालते हैं या नया रबर बनाते हैं। तो ये पता होना चाहिए। तो एक्चुअल में बैकेलाइट भी बनता है किसके थ्रू, वल्कनाइजेशन के थ्रू। और वल्कनाइजेशन जो होता है वो क्या होता है, देखो, it is the produced through condensation reaction between phenol and formaldehyde in the presence of either basic or acidic catalyst. Catalyst बोलो, एक्टिवेटर बोलो, बात एक ही है, उनका काम ही है उत्प्रेरक, यानी कि वो किसी चीज को एक्साइटेड करते हैं, है ना। उत्प्रेरक इसीलिए कहा जाता है क्योंकि वो एक्साइटेड कर देते हैं, हमारे केमिकल प्रोसेस को फास्ट कर देते हैं, है ना। तो हम यहाँ पर हम जब एक्टिवेटर है, हमारा कैटलिस्ट है, वो एसिडिक बेस कुछ भी हो सकता है। इंपॉर्टेंट जो है वो आपको जानने वाली बात यह है कि हमारा जो फॉर्मेल्डिहाइड है, क्लियर, हमारा जो फॉर्मेल्डिहाइड है एंड फिनॉल है, तो फिनॉल एंड फॉर्मेल्डिहाइड को हम वल्कनाइजेशन प्रोसेस के थ्रू क्या करते हैं, बैकेलाइट फॉर्म करते हैं। फिनॉल एंड फॉर्मेल्डिहाइड याद रहेगा, फिनॉल एंड फॉर्मेल्डिहाइड को वल्कनाइजेशन प्रोसेस के थ्रू हम बैकेलाइट फॉर्म करते हैं। Bakelite was the first plastic made from synthetic component. It is a thermosetting phenol formaldehyde resin formed from a condensation reaction of phenol and formaldehyde. Condensation reaction बोलो या कि वल्केनाइजेशन के थ्रू क्या किया जाता है, फॉर्म किया जाता है। क्लियर हुआ? तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, ऑक्सी एसिटिलीन फ्लेम कटिंग के दौरान धातु कट जाती है। क्लियर?
ऑप्शन क्या क्या है? पहला है धातु के वाष्पन के कारण, धातु के जलने के कारण, समानयन प्रक्रम के कारण या गहन ऑक्सीकरण के कारण। During oxy acetylene flame cutting metal is cut. कैसे मेटल कटता है? Due to the evaporation, due to the burning of metal, due to the process of homogeneity या कि बाय डीप ऑक्सीडेशन। भाई सबसे ऊपर क्या लिखा है मुझे बताओ, सबसे ऊपर क्या लिखा है? सबसे ऊपर लिखा है ऑक्सी एसिटिलीन। ऑक्सी आ गया यार, थोड़ा सा तो रिलेट करो, बिना ऑक्सीजन के काम नहीं चलेगा, और बिना ऑक्सीजन के नहीं चलेगा तो क्या होगा? ऑक्सीडेशन, यानी कि गहन ऑक्सीकरण द्वारा हमारा क्या होता है, फ्लेम कटिंग में मेटल कटता है। जाहिर सी बात है भाई, ऑक्सीडेशन हो रहा है तो ऑक्सीजन तो आना ही है ना, ऑक्सीजन आना है कि नहीं आना है? तो answer D will be the correct answer. क्या हो जाएगा? डी। यदि कहता during oxytylene flame cutting the metal is cut, metal cut रही है, कब कटेगी भाई, थोड़ा ध्यान देना, ड्यूरिंग ऑक्सी एसिटिलीन, ये पॉइंट है जिसने पकड़ लिया, और इसमें भी जिसने ऑक्सी पकड़ लिया वो सीधा आंसर दे देगा, यदि उसने नहीं भी पढ़ा है तो दे देगा बाय डीप ऑक्सीडेशन। क्लियर हुआ? चलिए तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से पॉलीमर कौन है? अरे भाई ये तो बड़ा इजी क्वेश्चन है, विनाइल क्लोराइड, यूरिया, स्टार्च या स्टायरीन। तो भाई हमारा जो इसमें से एग्जाम्पल है पॉलीमर का वो है आपका स्टार्च, जिसमें बच्चे सबसे ज्यादा कंफ्यूज होने वाले हैं, पता होना चाहिए आपको, yes starch is a polymer. आइए देखते हैं कैसे। स्टार्च जो है आपका, या हम इसको एमलम भी कहते हैं, amylum is a polymer, starch और amylum is a polymeric carbohydrate consisting of numerous glucose units joined by glucosidic bond. Clear? Starch और एमाइलम जो है आपका, जो स्टार्च या एमाइलम भी कहते हैं इसको, जिसमें डिफरेंट ग्लूकोज बॉन्ड जो होते हैं ना आपस में जुड़े होते हैं, तो मतलब बहुत सारे ग्लूकोज बॉन्ड जुड़ करके स्टार्च बनता है, है ना। जाहिर सी बात है स्टार्च में ग्लूकोज होगा, तो ग्लूकोज का तो फॉर्मूला होता है, फॉर्मूले से क्या हो गया, वो अब बॉन्ड के थ्रू जुड़ा होता है। तो जब बहुत सारे, यहाँ पे लिखा हुआ है कि न्यूमरियस ग्लूकोज यूनिट जो होती है जुड़ती है बाय ग्लूकोसिडिक बॉन्ड, वही आपका क्या कहलाता है, स्टार्च पॉलीमर, है ना। तो ये क्लियर हुआ कि हमारा स्टार्च एक पॉलीमर है। नेक्स्ट टाइम भूलेगा तो नहीं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा तत्व कार्बनिक यौगिक में मौजूद रहता है? बहुत इजी क्वेश्चन है, कार्बन, नाइट्रोजन, सल्फर, फास्फोरस। अरे भैया सबसे ज्यादा कार्बनिक यौगिक में कार्बन ही रहता है, इतने दिनों से पढ़ रहे हैं, तो क्या ऑप्शन होने वाला है? Option A will be the correct answer. Clear?
तो मजा आया आज के डिस्कशन में। ऐसे ही हम नेक्स्ट डिस्कशन में मिलेंगे कार्बनिक यौगिक के डिस्कशन के साथ क्वेश्चन के। तो इस तरीके के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं, ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, दिमाग हमें फिजिक्स में लगाना है, केमिस्ट्री में यदि आपको उसका कंसेप्ट याद है, पढ़े हो और क्वेश्चन को आप ध्यान से पढ़ के आंसर दे रहे हो तो आप बिल्कुल सही टिक करोगे। मेरा भरोसा है, मेरा एक्सपीरियंस है कि आप बिल्कुल सही टिक करोगे। यदि आपने एक आध दो चीजें मिस भी करी हैं, यदि आप क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ रहे हो तो बिल्कुल सही। लेकिन केमिस्ट्री के लिए ना आपको पहले से चीजें पता होनी बहुत इंपॉर्टेंट है। आप किसी भी टॉपिक को पूरे तरीके से छोड़ नहीं सकते। यदि आप उसको पढ़ लोगे तो गारंटी है भैया आंसर बनने वाला है, इतना टफ कुछ भी नहीं है, है ना, नथिंग इज इम्पॉसिबल। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you class.